हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे चैनल पर। तो आज हम बात करेंगे सीपीसी के सेक्शन 75 से लेकर सेक्शन 78 तक के प्रोविजंस के बारे में, ठीक है। साथ ही साथ ऑर्डर 26 जो बात करता है कमीशन के बारे में, इन सभी को हम पूरा डायग्राम के फॉर्म में डिटेल में समझने वाले हैं, ठीक है। जिसमें हम देखने वाले हैं कि अगर आप कमीशन जारी होता है तो किस चीज़ के लिए कमीशन जारी होता है, कमीशन होता क्या है, कमीशन किन व्यक्तियों को जारी होता है और अनुरोध पत्र क्या होता है और अनुरोध पत्र कब जारी किया जाता है, इन सभी चीज़ों को देखेंगे। बने रहेंगे एंड तक हमारे साथ। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन।
इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
तो सबसे पहली चीज़ तो ये देखिए कि कमीशन जारी क्यों किया जाता है। कमीशन जारी किया जाता है आपका साक्ष्य के लिए, यानी एविडेंस आ सके पर्याप्त, उसके लिए क्या किया जाता है, कमीशन जारी किया जाता है। क्यों किया जाता है कि कुछ ऐसे स्थान होते हैं जहाँ पर स्वयं जो न्यायाधीश होते हैं, जज होते हैं, वो स्वयं नहीं जा सकते हैं, या फिर कुछ ऐसे व्यक्ति होते हैं जो कोर्ट तक नहीं आ सकते हैं, तो उनके लिए क्या किया जाता है, कमीशन जारी किया जाता है ताकि साक्ष्य को रिकॉर्ड किया जा सके और जज के समक्ष यहाँ पे कमीशन में जो भी रिपोर्ट बनाई गई है उसको यहाँ पे लाया जा सके। अब बात करते हैं अगर कमीशन की, तो जो आपका सीपीसी है, सीपीसी में आपका चार सेक्शन है जहाँ पे कमीशन की बात की गई है, 75, 76, 77 और 78। सेक्शन 75 कहता है कि कमीशन न्याय निकालने के न्यायालय की शक्ति, यानी कि किन किन कंडीशन में न्यायालय यहाँ पे कमीशन जारी कर सकता है, वो कंडीशन बताई गई है। सात कंडीशन यहाँ पे बताई गई हैं, इसको हम आगे देखेंगे। उसके बाद आता है आपका सेक्शन 76 जो बात करता है जो बाहर कमीशन, यानी राज्य के बाहर कमीशन जारी किया जाना, यानी कि अगर एमपी का कोर्ट है, ठीक है, तो यूपी के कोर्ट की जुरिस्डिक्शन में जो भी व्यक्ति निवास करते हैं उनको क्या किया जा सकता है, कमीशन जारी किया जा सकता है। तो यहाँ पे क्या हो गया, किसी दूसरे राज्य को कमीशन जारी किया जाना। तीसरा आता है 77 जो कहता है अनुरोध पत्र जारी करना। इसके साथ आपको रूल 5 यानी ऑर्डर 26 का रूल 5 पढ़ना है, जो अनुरोध पत्र से ही रिलेटेड यहाँ पे आपको प्रोविजन बताया गया है। तो अनुरोध पत्र क्या होता है, अनुरोध पत्र वह होता है कि अगर कोई व्यक्ति कहाँ है, भारत के बाहर है, भारत में निवास नहीं करता, उसका निवास स्थान कहाँ है, भारत के बाहर है, और वहाँ पर उस निवास, उसके निवास स्थान पर अगर कमीशन जारी करना है तो न्यायालय क्या कर सकता है, उस कमीशन के बदले में एक अनुरोध पत्र जारी कर सकता है, Letter of Request जारी कर सक कर सकता है कि आप उस, आप यहाँ पे आएँ, उपस्थित हो, या फिर रिकॉर्ड जो आपका एविडेंस है उसको रिकॉर्डिंग के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे अनुरोध पत्र Letter of Request जारी किया जाता है। उसके बाद आता है 78। 78 कहते हैं विदेशी न्यायालय द्वारा निकाले गए कमीशन। तो इसको तो आप यहीं पे समझ लिए। विदेशी न्यायालय द्वारा मतलब क्या होता है कि अगर भारत के बाहर कोई स्थित न्यायालय है और वो भारत के अंदर कमीशन जारी करना चाहता है तो कमीशन जारी कर सकता है, लेकिन यहाँ पे जो उसके उपबंध होंगे यानी सेम जो प्रोविजन है 75 से लेकर 77 तक और प्लस ऑर्डर 26, ये इसमें जो प्रोविजन बताए गए वही प्रोविजन यहाँ पर भी अप्लाई हो जाएंगे। ये कहता है आपका 78।
अब बात करते हैं सेक्शन 75 की, तो कमीशन कब कब जारी होगा, तो यहाँ पे देख सकते हैं आता है अब सात पॉइंट मैंने बताया था, ठीक है, A B C D E F और जी, ठीक है, तो चार और तीन सात, यहाँ पे सात पॉइंट बताए हैं कि कमीशन कब जारी होगा। पहले ही बताता है कि ए नंबर कि व्यक्ति की परीक्षा, अगर किसी व्यक्ति की परीक्षा करनी है और व्यक्ति क्या है न्यायालय में नहीं आ सकता है, तो उस व्यक्ति की परीक्षा करने के लिए न्यायालय क्या करेगा, कमीशन जारी किया जाता है। कमीशन का मतलब एक कुछ व्यक्तियों को यहाँ पे नियुक्त किया जाता है और वो व्यक्ति क्या करते हैं, या तो न्यायालय के अधिकारी होंगे, न्यायालय के कोई ऑफिसर होंगे न्यायिक अधिकारी, या फिर किसी अन्य व्यक्ति को जिसको भी न्यायालय चाहे उसको अपॉइंट कर सकता है कमीशन एज ए कमिश्नर, ठीक है। और वो जाएंगे और कमीशन के रूप में वहाँ पे एविडेंस को रिकॉर्ड करेंगे, रिपोर्ट बनाएंगे और जो भी एविडेंस रिकॉर्ड करेंगे वापस न्यायालय में सबमिट कर देंगे। तो ये हो गया आपका कि अगर व्यक्ति उपस्थित नहीं हो सकते हैं तो या फिर ऐसे कुछ ऐसे व्यक्ति होते हैं जिनको छूट मिली हुई होती है कि उन व्यक्तियों को क्या किया जा सकता है, कमीशन जारी किया जा सकता है। जैसे आप 132 देखेंगे, 133 देखेंगे तो यहाँ पे कुछ व्यक्तियों को छूट प्रदान की गई है कि आप न्यायालय में उपस्थित नहीं होना है, आपके लिए कमीशन जारी किया जाएगा एविडेंस रिकॉर्ड करने के लिए। ये हो गया। दूसरी चीज़ आता है बी नंबर, स्थानीय अन्वेषण, यानी किसी स्थान का अन्वेषण करना है या फिर कहीं पर्टिकुलर कोई प्रॉपर्टी है उसका अन्वेषण अन्वेषण करना है, जांच करना है, तो उसके लिए भी यहाँ पे कमीशन जारी हो सकता है। इसके साथ आपको क्या पढ़ना है, रूल नाइन यानी ऑर्डर ट्वेंटी सिक्स का रूल नाइन पढ़ना है। उसके बाद नेक्स्ट आता है आपका लेखाओं का परीक्षा, यानी कि अगर कुछ अकाउंट्स हैं, अकाउंट्स रिलेटेड जो प्रोविजन होते हैं, कुछ ऐसे न्यायालय को लगता है कि बहुत सारे फाइलें हैं, उसको क्या किया जाना चाहिए, उसकी परीक्षा की जानी चाहिए। अब इतना टाइम तो होता नहीं न्यायालय के पास कि सारी फाइलों को देखते बैठे, यानी जो भी अकाउंट्स रिलेटेड काम है उन सभी को देखें। तो यहाँ पे क्या करेगा, कमीशन अपॉइंट कर देगा और वो जो भी होगा पूरा जांच करेंगे, उसके बाद जो भी निष्कर्ष निकलेगा उसकी रिपोर्ट बना के न्यायालय के समक्ष पेश कर देंगे। ये हो गया आपका। अब बात आती है नेक्स्ट डी नंबर विभाजन, यानी कि अगर किसी प्रॉपर्टी का डिवाइडेशन करना है, यानी कि पार्टीशन करना है, विभाजन करना है, तो उसके लिए भी कितना विभाजन होना चाहिए, कित, किसको कितना परसेंटेज ये डिसाइड कर दिया कोर्ट ने, लेकिन उसका डिवाइडेशन करने के लिए पूरी तरह से यहाँ पे कमिश्नर अपॉइंट किया जाता है, कमीशन अपॉइंट किया जाता है। रूल थर्टीन के साथ आपको ये पढ़ना है। उसके बाद नेक्स्ट आता है आपका ई नंबर, यानी कि व्यक्ति की यहाँ पे एक चीज़ और ध्यान दीजिएगा, जो ई नंबर पॉइंट है इसके साथ रूल टेन ए पढ़ना है, और यहाँ पे व्यक्ति की परीक्षा नहीं है, यहाँ पे मिसप्रिंट हो गया। यहाँ पे आपका आएगा कि अगर कुछ वैज्ञानिक अन्वेषण करना है, ठीक है, अगर कोई वैज्ञानिक रूप से किसी अन्वेषण करना है, टेक्निकल कोई ऐसा मैटर आ गया है जहाँ पे किसी स्पेशलाइजेशन की ज़रूरत है, तो उसके लिए यहाँ पे क्या किया जा, जा सकता है, यहाँ पे वैज्ञानिकों को अपॉइंट किया जा सकता है जो स्किल्ड होने चाहिए, उस काम को करने के लिए स्किल्ड होने चाहिए, तभी उनका क्या किया जा सकता है, वहाँ पे अपॉइंट किया जा सकता है। उसके बाद एफ पॉइंट आता है, अगर कोई ऐसी प्रॉपर्टी सीज की गई है किसी न्यायालय के द्वारा, पुलिस के द्वारा, जो बहुत जल्दी ख़राब होने वाली हो, प्रकृति यानी उसकी प्रकृति ही ऐसी है कि वो संपत्ति क्या हो सकती है, वो ख़राब हो जाएगी, तो उसको इतने टाइम तक केस चलेगा तो केस के एंडिंग होने तक यानी केस का डिस्पोजल होने तक तो उस प्रॉपर्टी बचेगी नहीं। इसलिए क्या किया जाएगा, न्यायालय द्वारा कमिश्नर अपॉइंट किया जाएगा कि उस जो प्रॉपर्टी है उसको क्या किया जाए, उसका सेल करवाया जाए। तो इसके लिए हो गया। उसके बाद नेक्स्ट आता है आपका अनसचिवीय कार्य यानी मिनिस्ट्रियल कार्य करने के लिए जो होते हैं, उसके लिए भी यहाँ पे क्या किया जा सकता है, कमीशन अपॉइंट किया जा सकता है। इसके साथ आपको पढ़ना है ऑर्डर 26 का rule ten B. I hope आपको ये पूरा समझ में आया होगा कि कमीशन कब कब जारी होगा। ये आपका सेक्शन 75 की बात आती है आपको, ठीक है। तो अब सेक्शन 75 की बात तो आ गई। अब इसके साथ जो हम हमने रूल बताए, इंपॉर्टेंट रूल आप कौन कौन से हैं जो ऑर्डर 26 है, तो उसके साथ आपको क्या क्या पढ़ना है अब देखिए। ऑर्डर 26 में जो पहला रूल आता है आपका, वो पहला रूल क्या कहता है कि वे मामले जिनमें न्यायालय साक्षी की परीक्षा करने के लिए कमीशन जारी कर सकता है। अब ऐसे कौन से साक्षी हैं भाई जिनके लिए कमीशन जारी किया जाएगा, तो दो चीज़ें हम बताई गई हैं। पहला कहता है कि वे व्यक्ति जिनको छूट मिली हुई है कि न्यायालय उपस्थित होने से कि आपको यहाँ पे उपस्थित होने की ज़रूरत नहीं है, उसके लिए यहाँ पे कमीशन जारी हो सकता है ऐसे साक्ष्यों के लिए। यहाँ पे एग्जाम्पल के रूप में हमने धारा 132 और धारा 133 का भी यहाँ पे जिक्र किया हुआ है। अगर उसको आप पढ़ेंगे, इसके पहले वाले लेक्चर में हमने इस धारा को यहाँ पे देखा हुआ है, ठीक है, कि इस धारा में क्या है। इसके पहले अगर आपको नहीं पता है तो इसके पहले जो लेक्चर हमने देखा है सीपीसी का, जिसमें गिरफ्तारी के बारे में बताया है और गिरफ्तारी की पीरियड कितनी होगी, सिविल कारागार क्या होता है, ये सारी चीज़ें हमने डिस्कस की हुई है। अब यहाँ पे अगर इन धाराओं के तहत अगर किसी व्यक्ति को छूट मिली हुई है तो उसके लिए क्या किया जाएगा, उन साक्ष्यों के लिए, उन विटनेसेस के लिए परीक्षा करने के लिए कमीशन जारी होता है। दूसरी चीज़ इसमें बताइए, अगर कोई ऐसा व्यक्ति है, अब उस व्यक्ति को कोई ऐसी बीमारी है जो न्यायालय तक नहीं पहुँच पा रहा है, न्यायालय तक नहीं आ सकता है, या फिर अंग शैथिल्य से पीड़ित है, यानी कि उसका कोई अंग भंग हो गया है, ठीक है, चल नहीं सकता है, कोर्ट तक नहीं आ सकता है, ऐसी बीमारी हो गई, वो बेड से उठ नहीं पा रहा है, तो इसके में क्या किया जाएगा इसके लिए। और यहाँ पे ये भी देखा जाएगा अगर उस विटनेस की जो एग्जामिनेशन होना है, जो उसकी गवाही होनी है, अगर उस मामले में बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, उसके बिना यहाँ पे मामले के डिसीजन नहीं लिया जा सकता, तो उसके लिए फिर क्या किया जाता है, कमीशन जारी किया जा सकता है, ठीक है। तो इन सभी कंडीशंस में क्या किया जाएगा, साक्षियों को कमीशन जारी किया जा सकता है। अब नेक्स्ट आता है आपका रूल टू। रूल टू क्या कहता है, कमीशन के लिए आदेश कब होगा, यानी कि किस प्रकार से यहाँ पे कमीशन जारी किया जाएगा। तो पहले तो चीज़ तो है कि अगर न्यायालय चाहे, अगर किसी विटनेस को चाहता है कि उसको कमीशन जारी हो, तो उसके लिए स्व प्रेरणा से स्व मोटो क्या कर सकता है, कमीशन जारी कर सकता है।
या फिर अगर कोई वाद का पक्षकार है या सूट का कोई भी पार्टी है, अगर वो आवेदन करता है किसी व्यक्ति के लिए कि उसके लिए कमीशन जारी हो, तो वहाँ पे क्या किया जाएगा, कमीशन जारी किया जाएगा। लेकिन यहाँ पे याद रखिएगा कि उस वाद के पक्षकार ही होने चाहिए और साथ ही साथ आवेदन पर होगा। और आवेदन कैसा होगा, बाय एफिडेविट होगा, यानी कि शपथ पत्र पे अगर यहाँ पे आवेदन किया जा रहा है, कमीशन जारी करने की बात की जा रही है न्यायालय के समक्ष, तो न्यायालय अगर कंसीडर करना चाहे तो न्यायालय कंसीडर कर सकता है। अब नेक्स्ट आता है कि व्यक्ति की परीक्षा के लिए कमीशन, यानी व्यक्ति की परीक्षा करना चाहता है, ठीक है, न्यायालय। अब न्यायालय व्यक्ति की परीक्षा करना चाहता है, लेकिन कौन सी व्यक्ति की परीक्षा, कमीशन कब जारी, कौन से व्यक्तियों के लिए जारी की जाएगी। पहली चीज़ तो यहाँ पे बताता है कि स्थानीय सीमा से परे। ये जो रूल फोर है ना, ये किसके बारे में बात करता है, ऐसे व्यक्तियों के बारे में जो स्थानीय सीमा से परे निवास करते हैं, यानी कि, कि हर कोर्ट का एक जुरिस्डिक्शन होता है, जैसे एक कोर्ट का जुरिस्डिक्शन इस बाउंड्री के अंदर है और जहाँ पे निवास करने वाला व्यक्ति है वो कहाँ है, बी नाम के कोर्ट की जुरिस्डिक्शन में आता है, यहाँ पे निवास करता है। तो यहाँ पे क्या किया जाएगा, यहाँ पे इसके लिए कमीशन जारी किया जाएगा। आ गई बात समझ में? तो यानी कि जुरिस्डिक्शन से बाहर होना चाहिए। दूसरी चीज़ कहता है कि जब व्यक्ति की परीक्षा की जाती है, यानी कि जब परीक्षा की तारीख हो, यानी कि मान लीजिए छः तारीख की यहाँ पे डेट लगी हुई है किसी व्यक्ति की कि आपके उसकी तारीख को परीक्षा करनी है, और हो सकता है वह व्यक्ति स्थानीय सीमा छोड़ने वाला हो, तो वो भी वहाँ पे क्या किया जाएगा, कमीशन जारी करके उसका एविडेंस रिकॉर्ड करवा लिया जाएगा। उसके बाद तीसरा आता है सरकार की सेवा में कोई व्यक्ति हो, यानी कि गवर्नमेंट एम्प्लॉई है कुछ, ठीक है, अगर वो कोर्ट आएगा तो उसका वहाँ पे काम कौन करेगा, काम का तो नुकसान हो जाएगा वहाँ पे। तो इसलिए क्या किया जा सकता है, अगर ऐसा लोक सेवक है, पब्लिक सर्वेंट है जो अपने काम को नहीं छोड़ सकता है, अगर काम को छोड़ के आएगा तो ज़्यादा नुकसान होगा, तो उसके लिए भी कमीशन जारी हो सकता है। ये हो गए रूल फोर। अब रूल फोर ए बाद में जुड़ा था। रूल फोर ए भी क्या कहता है कि अगर स्थानीय सीमा के भीतर निवास करने वाले कमीशन, यानी कि अभी किसके बारे में बात कर रही थी कि स्थानीय सीमा से परे कोई व्यक्ति है उसके लिए कमीशन जारी हो रहा तो लोक सेवक था उसके लिए जारी होता, लेकिन अब यहाँ पे रूल फोर ए जोड़ के भी यहाँ पे क्या कर दिया गया है, यहाँ पे कुछ कंडीशन बता दी गई है कि अगर स्थानीय सीमा के भीतर अगर कोई व्यक्ति निवास करता है तो उसके लिए भी कमीशन जारी किया जा सकता है। कब किया जाएगा, अगर न्यायालय को लगता है कि न्याय हित में है, यानी कि यहाँ पे अगर उसको जारी नहीं किया गया कमीशन तो इनजस्टिस हो सकता है, ठीक है, तो जस्टिस दिलाने के लिए क्या किया जा सकता है, कमीशन जारी हो सकता है। या फिर न्यायालय को लगता है कि अगर यहाँ पे कमीशन पे इसका साक्ष्य हो गया तो उसका जो वाद का निपटारा है वो आसानी से और जल्दी शीघ्र हो जाएगा, ठीक है, स्पीडी ट्रायल हो जाएगी इसकी, स्पीडी डिस्पोजल हो जाएगा। या फिर अन्य कारण से जो भी न्यायालय का उचित लगता है, अगर न्यायालय को लगता है कि कोई अन्य कारण से किसी व्यक्ति को कमीशन जारी करना चाहिए जो स्थानीय सीमा के भीतर ही निवास करता है, तो उसको क्या किया जा सकता है, यहाँ पे कमीशन जारी किया जा सकता है।
अब बात आती है आपके स्थानीय अन्वेषण के लिए। अब एक चीज़ और आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है कि आपने CrPC पढ़ी है, मैंने पढ़ा है उसमें CrPC में कमीशन कहाँ से कहाँ तक है, यानी कमीशन कौन से सेक्शन पे जारी होता है और कहाँ पे ख़त्म होता है कमीशन के बारे में प्रावधान, ये मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है। अब बात करते हैं स्थानीय अन्वेषण के लिए कमीशन। ये अगर इस, किसी स्थान का अन्वेषण करना है, स्थान का अन्वेषण का मतलब क्या होता है, जैसे संपत्ति के बाजार मूल्य, यानी किसी प्रॉपर्टी का मार्केट वैल्यू क्या होती है, उसके लिए भी कमीशन जारी हो सकता है। अंतःकालीन लाभ, यानी कि जो मेन प्रॉफिट होता है वो कितना था, कितना मेन प्रॉफिट इसका मिल सकता था किसी प्रॉपर्टी से, तो उसके लिए भी यहाँ पे आपको कमीशन जारी किया जा सकता है। आप देखोगे सेक्शन 2 का 12, यानी कि धारा 2 में आपका सब सेक्शन 12 देखोगे तो वहाँ पे क्या बताया गया है, आपका मेन प्रॉफिट बताया गया क्या होता है। उसके साथ आप पढ़ सकते हो जो आपका ऑर्डर 20 है, ऑर्डर 20 का रूल 12 भी पढ़ सकते हो आप, वहाँ पे भी आपको बता दिया गया है। उसके बाद नेक्स्ट आता है नुकसानी और या फिर वार्षिक लाभ। अब नुकसानी या फिर वार्षिक लाभ का मतलब क्या होता है कि जैसे मान लीजिए किसी प्रॉपर्टी से कितना शुद्ध लाभ मिल सकता था, कितनी नुकसानी हो, कितना डैमेजेस हुआ है उस प्रॉपर्टी के बारे में, इसके लिए भी क्या किया जा सक-, जा सकता है, यहाँ पे कमीशन जारी किया जा सकता है। आ गई बात समझ में। अब आता है आपका वैज्ञानिक अन्वेषण। हमने पढ़ा था ऊपर वैज्ञानिक अन्वेषण ई नंबर पॉइंट पढ़ा था। अब उसमें क्या हुआ कि अगर कोई ऐसा मैटर आया जिसमें न्यायालय को लगता है कि इसमें किसी इस स्किल्ड पर्सन्स की यहाँ पे ज़रूरत पड़ेगी, जो वैज्ञानिक होते हैं, ठीक है, कोई तकनीक टेक्निकल प्रॉब्लम्स आ गई उस मामले में, तो उसको निपटाने के लिए ना कमीशन जारी किया जा सकता है वैज्ञानिकों को, ताकि वहाँ पे पूरी तरह से अच्छे से जांच कर सकें। क्योंकि अगर कोई जज होता है ना तो ऐसा ज़रूरी नहीं कि हर फील्ड में उसको नॉलेज हो, ठीक है, तो किसी न किसी ऐसे ज़रूरी नहीं कि हर फील्ड में नॉलेज हो, तो उसके लिए क्या किया जा सकता है कि स्पेशलाइज्ड जो पर्सन होते हैं उस चीज़ का, उसके लिए क्या किया जाता है, कमीशन जारी किया जा सकता है। उसके बाद आता है अनुसचिविका मिनिस्ट्रियल जो वर्क होते हैं उसके लिए भी कमीशन जारी हो सकता है। अब बात करते हैं सेक्शन 77 की, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सेक्शन 77 क्या कहता है आपका कि अनुरोध पत्र यानी कि Letter of Request क्या होता है। कमीशन निकालने के बदले न्यायालय ऐसे व्यक्ति की परीक्षा करने के लिए अनुरोध पत्र निकाल सके जो ऐसे स्थान में निवास करता है जो भारत के भीतर नहीं है। ऐसा कौन सा स्थान जो भारत के भीतर नहीं है, यहाँ पे कहता है, यानी कि भारत की एक बाउंड्री है, टेरिटोरियल बाउंड्री है ना भारत की, तो उस भारत की बाउंड्री से बाहर कोई न्यायालय है ही, ठीक है, उसके बाहर यानी भारत के बाहर कोई ऐसा व्यक्ति निवास करता है और उसकी गवाही इम्पोर्टेंट है, तो उसके लिए क्या किया जा सकता है, अगर न्यायालय चाहे तो क्या कर सकता है, कमीशन के बदले एक Letter of Request जारी कर सकता है उस व्यक्ति को। यही चीज़ आपको ऑर्डर 26 के रूल 5 में बताया गया है कि जो साक्षी भारत के भीतर नहीं है उसके लिए क्या किया जाए, या तो कमीशन या फिर अनुरोध पत्र जारी किया जा सकता है।
लेकिन कब जारी किया जाएगा, यहाँ पे क्या किया जाता है, एक आवेदन जब किया जाता है उसके बाद यहाँ पे क्या लिखा है, जब आवेदन किया गया हो किसी व्यक्ति के लिए, ऐसे व्यक्ति के लिए जो भारत के बाहर रहता हो और उसके लिए उस व्यक्ति का क्या हो, साक्ष्य आवश्यक हो, यानी कि यहाँ पे क्या होना चाहिए, उसका जो गवाही हो यानी एविडेंस हो उसका इम्पोर्टेंट होना चाहिए, तभी यहाँ पे क्या किया जाएगा, उस न्यायालय के द्वारा या तो कमीशन या फिर अनुरोध पत्र जारी किया जा सकता है। I hope आपको Letter of Request समझ में आया होगा, पूरा कमीशन समझ में आया होगा, जो जो इंपॉर्टेंट रूल्स थे वो हमने सारे डिस्कस कर लिए हैं। ठीक है, तो मिलते हैं अगले लेक्चर में सीपीसी के, तब तक के लिए बने रहे हमारे चैनल के साथ, देखते रहिए हमारा लेक्चर।